कृषि कानून के खिलाफ चल रहे किसानों का आंदोलन को लेकर आज दिल्ली में कई पूर्व खिलाड़ियों ने केंद्र सरकार द्वारा दिए गए खेल पुरस्कार को वापस करने को लेकर राष्ट्रपति भवन की तरफ मार्च किया। हालांकि राष्ट्रपति भवन की तरफ से मिलने का वक्त न दिए जाने के चलते पुलिस ने पूर्व खिलाड़ियों को आगे जाने की अनुमति नहीं दी, जिसके बाद ये पूर्व खिलाड़ी बिना अवार्ड वापस किए लौट गए। इन पूर्व खिलाड़ियों में पद्मश्री विजेता, अर्जुन अवार्ड विजेता, ध्यानचंद अवार्ड विजेता, गुरु द्रोणाचार्य अवार्ड विजेता समेत अन्य राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता शामिल थे। इन खिलाड़ियों में पद्मश्री से सम्मानित करतार सिंह, मेजर ध्यानचंद अवार्ड से सम्मानित गुरमेल सिंह, अर्जुन अवार्ड से सम्मानित राजवीर कौर समेत कुछ और खिलाड़ी शामिल थे। इन खिलाड़ियों का कहना था कि जिस तरह से किसानों के साथ सरकार का बर्ताव रहा है, ये उससे आहत हैं और इसी वजह से केंद्र सरकार की तरफ से उनको जो राष्ट्रीय सम्मान मिला है वह उस सम्मान को वापस कर रहे हैं। गौरतलब है कि पंजाब से जुड़े 2 दर्जन से ज्यादा खिलाड़ियों ने किसानों के आंदोलन और कृषि कानून का विरोध करते हुए केंद्र सरकार द्वारा उनको दिए गए राष्ट्रीय पुरस्कारों को वापस करने का ऐलान किया था। हालांकि दिल्ली में कुछ गिने चुने ही पूर्व खिलाड़ी पहुंचे, लेकिन उनका कहना था कि बाकी पूर्व खिलाड़ियों ने भी अपने अवार्ड उन तक पहुंचा दिए हैं और वह राष्ट्रपति से मिलकर उनको वापस करने आए हैं।